सतना शिरी वाहे गुरू सहब जीयो परम सन्मान्यो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगत जी वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते शिरी गुर हरकोविन सहब जी दे पास एक पैंदे खान पठान नौकर सी जिस उपर गुरू जी ने साबना नालों चंगा बहादर जान के इतनी किरपालता किती के इसनो तलवार, टाल, भहुमुली पोशाक ते काबली मालवणा को अड़ा बक्ष के एगा लाखी के एहो पहन के साड़े पास आया कर उपरां तो बाबे गुर्दिते जी दे बाज बाबत जो कुछ चगड़ा छेड़ पया अर्थात ओहो बाज पैंदे खान ने ले आंदा और बाबे गुर्दिते जी दे पुछन ते मुकर गया पामे मीर शिकारी ते बाबे गुर्दिते दे आदमी ने बहुत समझाया पार ओह जवाई दे ले हाई नो साफ मुकर गया ओड़ के हे सारा हाल जाद गुरुज दे पास परगट कीता गया ता ओना ने छड़ी दार नो आख्या जाओ पैंदे खान नो बलाके ले आओ और अखना जिस दिन तो नवीन बस्तर शस्तर कोड़ा लेके तू गया है पांच्छे दिन होए मुड मू नी दखाया इस दा की कारण है और दर पैंदे खान ने अपने जवाई उस्मान खान नो बहुत केहा के बास दे दे जिस तरह के अपा पिछे दस्या है के पैंदे खान दे जवाई उस्मान खान ने गुरु जी दा बाज फाड ले आ सी इसलिए पैंदे खान ने केहा क्यों बनी होई इज़त विगाडदा है पर ओो दुष्ट उल्टा पैंदे खानू कैन लगा तू हिंदू काफर दा गुलाम बढ़ रहा है क्या होर साड़े पाई पठाण गुजारा नी कर दे तदो ही ता सारा पाई चारा तेनू काफर आगदा है पैंदा बोलया एसे आकड़ने ता पठाणा नू ब्रबाद का रख्या है टुकडा खान नू नहीं बुरा हाल बाके दे आड़ी पांग पुईदी होवे फेर वी रंगडवाली लत मंजे उते नहीं उतार दे पर होनते मेनू भी मारया जेड़ा भी गुरु जी दी चोरी किती होई चीज अपने पास रखदा है उस दा सत्यानास हो जानता है एहे बाज नहीं एहे ते मलकुल मौत फ्रिष्टा ले आनता है पैंदे खान दी तीमी बोली खान जी एहो जहिया खोतिया वाजा ना कड़ो की होया जो न्याने स्याने ने बाल फड़ लिया होन तुसी इस दा पक पलो पैंदे खान बोलिया सच बाहर मिया पंज हजारी कर बीवी चोले दी मारी एहे तू ही कला दा मूल है कुठाली गाल के छटेंगी तद अनू गुरु जी दे चौबदार ने छोटे मीर पेंड पैंदे खान दे कार जाके अवाज मारी पैंदे खान मन मुर जाई मेले कपड़े अंद्रों आया चौबदार ने केहा तेनू गुरु जी याद कर दे हान ताव हो ओसे तरा गुरु जी दे पास चले आया गुरु जी ने पुछया तेनू हुकम दिता सी के ओहो बस्तर शस्तर पैन के ओसे कोड़े ते साठे पास आया कर सो तू पंज दिन कार बेठा रहा आया है ताँ आहा कंगाला मंगू विपता दा बणा ता आ रहा है पैंदे खान बोले आ महराज जी मैं जिस तरह बैठा सा ओसे तरह हुकम सुनके चला आया है गुरु जी ने फुरमाया उसमान खान नू कओ बाई लेके आजावे जे उसनू शौक है ता टिके पास रहे बाजनू हथ होते रखे शिकार उते शड़दा रहे पैंदे खा साफ मुकर गया के मैं ता बाज देख्या ही नहीं ते ना ही मेरे जवाई उसमान खान पास है कल टिके जी ते मीर शिकारी भी गए सी जे हुंदा ता उसे कड़ीना दे शड़दे जे यसी बाज ही रखने होन ता सानु की बाज जादा काटा है इस तरह पैंदे खाम बोलिया गुरु जी ने फेर आख्या ओँ बाज टिके दा है दे देओ साथों होर ले जाओ पैंदे खाम बोलिया आपनु ता लोक अंतर जामी आख देहन एथे सरबगता कि थे गई एवे किसे दे कहे सुने साड़े जुमें तो मत देंदे हो तीजी वारी सचे पाशा तानिशीर गुर हर्गोविन साहब ने फेर केहा पैंदे खाम साड़े अगे चोर चतर ना बन बाज दिवादे लाली बनी रहू पैंदे खाम बोलिया मेरी लाली ता मेरियां पुजा दे आसरे है आपनू गुरु पीर सदा के किसे दे सिखे सिखाई निर्दोश नू दोश लोना ते चूठ बोलना जंगा नहीं फेर भी तरम तुर अंदर गुरु जीने तीरे रखके आख्या उल्टा चोर कोतवालनू डांटे सानू चू उड़ दसदा है अजे भी डुले बेरादा कुझ नी विगड़या बाज दे देओ क्यों तेरी शामत आई है हाट ठाण के फिर पैंदे खां गज के अखन लगा देखो यारो जे इमान नहीं ता कसम करा लो इस अत अनीत ते चूठी साँ खान उत्ते फिर गुसा खा के गुरु जी ने पाई बीदी चंद जी दे कानवे चाख्या जा इस दे करो बाज लेके आ गुरु जी ता उसनू एदर आख दे रहे ओदर पाई बीदी चंद सिखर दुपैरे पैंदे खादे कार जाके तीमी दी अख बिचाके जो बारे जा चड़या ता उसमान खान सुता प्यासी गुरु जी दे बक्षे होई शस्तर बस्तर किली ते बैसी ओ चटपट खडग टाल पुशाकी अड़े उत्तों बाज लेके उतर आया पलो पली रू ओडगई गुरु जी बोले नीच तुर्क देख आग थो निकलाया चुठी सों खाके नमखरामी बैमानी क्यों कीती फिर भी ओस नमखरामने माफी न मंगी उल्टा अखन लगा तुसा आपे ही आपने कारलुका के रख्या होया सी होन मेरे अगे ले आके रख्या है एहो जहे चल फ्रेव तुसी गोरपीर होके करन लगे ता होरादा की हाल होवेगा जाद पैंदे खाने एगल कही ताद गुरु जी ने उसनु पका चोर समझ के लत मुकी दी मार कराके करतार पूर्दी जुहों बाहर कड़न दा हुकम कीता ताँ उहो बोलेया मेरे बलनु सारा जहान जानदा है शा जहानु मिलके तेरी मीरी पीरी नाक सोड़ी ता मेनु पैंदा कोना खू चूठ मूठ तौमत लाके पले मान सादी इज़त उतार देनी इस दा मज़ा खूब चखावांगा मैं विखाँगा किनी को फते पाऊंगे एह मेरे ही नामदा दबदबा सी जो डर्दे मारे लोग जांके तो हार जांदे रहे पैंदे खां हंकारी दी एह खोटी बकवास सुनके सिख तके मुकेश कौंदे होए करतार पुर्दी हद टपा आए बुरे हाल निमो चुना चूर्दा हया कर गया ता उसमान खान आदक हैरान परशान हो गए पैंदे खाने रो रो के सारा हाल दस्या उस दे जवाईने अख्या खां जी जिन्ता ना करो सानुवी पठानी ने नहीं जाने आ जे गुरु तो इस मारदा बदला ना लगे तेरी ताकते भादरी दी बाशा तक तांक पैर ही है पाईचारा सारा तेरे पिछे है बाशा तो फौज ले आके गुरु नु फढ़के जागीरा इनाम ते मरतबे लवाँगे सगो चंगा होया जो हिंदू काफर दी ताबेदारी तो बचे साथ संगज जी पैंदे खांदे आंत समे गुरु जिने अपनी तलवार नाल पैंदे खांदा एकवार नाल ही उस दा वद करके उसनो प्रलोक विच पेज दता साथ संगज जी जिस वकत पैंदे खांदा आंता आया ओ जंगे मैदान विच सी जंगे मैदान विच गुरु जिने पैंदे खांदा नू वंगा रहा ते बोले हे पठान सोन सावदन होके हुण मे नू वार देओ तू बहुत बल लाके तेनवार की तेहन ताद पैंदेखां गुसे वे चाके बोलेया तुसी वार की करना है मैं तो अनू हुने फाड लवाँगा हुन ऐसी बुरी तरह फड़ाँगा के छड़ाँगा नहीं चंगी तरह वस करके चोक लवाँगा अपना जोर लालो जान नी दे आँगा जे तुसी एक वर फड़े गए ता असानी नाड छोट नी सकते एस उनके गुरुजी ने गुसे नाड अखा लाल कर लिया एदरुदर फिर दे नेडे पहुंचे पैंदेखां अपनी टालनू अगे कर दन्दा सी गुरुजी एक ही वार नाड मार देना चोंदे सन उस दा स्रीर चीर के प्राणा दा नाश करना चोंदे सन ताद पैंदेखां ने चेत वेच चाहत तार के सोचया हुने गुरुजी नो अपने कलावे वेच फड़ लेंदा हां बाहर ले चलांगा कोई भी नहीं छुडाएगा बहुत वड़ा दाल खड़ा है सारे पाजोन गे इस तरह सोच के रोकन वास्ते टाल छड़ दती फुर्ती करके त्रोंत गुरुजी नो फड़न लगा शीरगुर हर्गोविन जी ने मौका पाके तिखी परचांड तलवार नू बीली वांग मारया फिर टालनाड उसनू छां किती मूँ ते जड़ी तोप पेंदी सी उसनू दूर किता खड़े वेखद्या नैना विच हजू चड़े जेडे पैंदे खादे मुखते पई जिमें जाल लकडनो पाल के वदोदा है ते आपना जान के जाल लकडनो आपने विच नहीं डोबदा पेंदे खाद तर्फदा होया चट मर गया सादगुर जिने हिर्दे विच बहुत सने कीता होन शस्त्र चड़े आंगे ए मनोरत तारन कर लिया असी हजारां ही तुरकानों मारया है जिसनू पालया सी उसनू अपने हाथ नाल मार दता इतियाद सब दोशो पाया जे होन शस्त्र चड़े ये तावी कठनाई है सादूर जिने हिर्दे विच पेंदे खादा बहुत सने कीता क्योंकि उसनू गुरु जिने अपने हाथ नाल पालया सी जिसनू आज अपने हाथ नाल ही मार दता गुरु जिने बल नाल तलवार नू उच्चा करके वार करके पैंदे खादे श्रीर नू एंज चीर दता सी मानोतर खाण आरे नाल लकड चीर दन्दा है जिमें ओह लकड दे दो महां टोटे कर दन्दा है जिमें सापन बनोन वड़ा लोहिदी तार लेके किसे देर तो बगैर सापन दे दो टुकडे कर दन्दा है जद डिगन लगा ता उधार्चित गुरु जी ने कहा तेरा तुरकादे कार जनम होया है कलमा पढ़ ले डिगन लगे पैंदे ने कहा हे गुरु जी तो अड़ी तलवार ही कलमे दा रूप है होण मेरा उधार कर दे हो पैंदे खाने जद दीन होके इस तरह केहा हे गुरु जी तो अड़ी हथ दी तलवार नू ही मैं मिस्री रूप कलमा जानया है ए सुण के हिर्दे विच प्रेम जाग पया पहला अपनाया फिर पालना कीती अपने हथा नाल मूँ विच गरहिया पाईया सदा ही उत्तां वस्ता दिन्दे रिंदे सन पाद पादियां पोशा का पहनाईयां ते पाद पादे पदारत खवाए जिसनों बोल के परसंद करदे सन ते दानमान दे के त्रिप्त करदे सन उस दी दुखी दशा वेह के कमल लेना विचों पाणी निकलाया जिस दा चेहरा हुण बहुत सफैद हो गया सी ते तो विच पया तड़ फ्रेया सी सोसा संगर जी इस तरह गूरु हरगोविन जी ने पैंदे खादा उदार कीता इस साखीदा तात परया एह है के जिस पासों हरेक परकारदे सुख प्राप्ट करके अनदपोगो अखीर उस दे समने उसनु को बोल बोल के अकिर्द कानदी पदवी पैंदे खाने प्राप्ट की तुम देवो हो सब किस दयातार हम अकिर्द काना रे है है सचे पिता वाहे गुरु तुसी सब कुछ दयातार के दिन दे हो परसी अकिर्द का अनहां तेरा किता कुझ नहीं जान दे हो यहां पुला चुकांदी खेमा बक्षनी जी दासनु आग्या देओ वाहे गुरु जी क खाल्चा वाहिगुरु जी की वाहिगुरु जी की फते